बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम viewers, my name is Fiaz Waheed. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कमेंट्स के बारे में कि आप प्रोग्रामिंग में कमेंट्स क्यों यूज़ करते हैं और Python में कमेंट्स को राइट करने का तरीका क्या है। सबसे पहली चीज़, कमेंट्स को क्यों राइट किया जाता है। देखें, आपके कोड में कुछ ऐसा टेक्स्ट होता है जो कि आपका इंटरप्रेटर इंटरप्रेट नहीं करता, यानी कि उस टेक्स्ट को एग्जीक्यूट नहीं किया जाता। फॉर एग्जांपल, मैं यहाँ पे कुछ राइट कर देता हूँ, नंबर साइन के बाद मैंने यहाँ पे राइट किया प्रिंटिंग आउटपुट। फॉर एग्जांपल, मैंने कुछ टेक्स्ट राइट किया और फौरन से मैंने यहाँ पे प्रोग्राम को रन किया, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे पास यहाँ पे आउटपुट आई है welcome to Python programming. और ये वाला जो टेक्स्ट मैंने नंबर साइन या हैश के साइन के बाद लिखा था, ये वाला टेक्स्ट एग्जीक्यूशन में या आउटपुट में यहाँ पे नहीं शो हो रहा। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह ये है कि ये वाला जो टेक्स्ट है इसको कमेंट कंसीडर किया गया है। हैश साइन के बाद आप जो भी टेक्स्ट यहाँ पे राइट करेंगे उसको Python में कमेंट कंसीडर किया जाता है। अब क्वेश्चन ये है कि कमेंट्स को क्यों राइट किया जाता है। मैं आपको एक सिंपल सी एग्जांपल देता हूं, आपको समझ आ जाएगी कि कमेंट्स की इंपॉर्टेंस क्या है। फॉर एग्जांपल, मैंने यहाँ पे प्रोग्राम राइट किया टेन थाउजेंड लाइंस का। अगर तो मैं राइट नहीं करता कि कौन सा फंक्शन कौन सी लाइन से स्टार्ट हुआ, कौन सी लाइन पे एंड हुआ है, या कौन सी लाइन पे मैंने कौन सा एक्शन परफॉर्म किया, या कौन सी लाइन पे मैं क्या चीज प्रिंट करवा रहा हूं। टेन थाउजेंड लाइंस का मैंने कोड राइट किया। कोड राइट करने के बाद फॉर एग्जांपल आपको कहा जाता है कि इस कोड को पढ़ें, इसको समझें, क्या आप समझ लेंगे? आपके लिए बहुत ज्यादा मुश्किल होगा। इसी तरीके से किसी का लिखा हुआ कोड अगर मेरे पास आता है, अगर उसमें कमेंट्स वगैरह राइट नहीं किए, यानी कि अगर तो मेंशन नहीं किया कि कौन सा फंक्शन कहां से स्टार्ट होके कहां पे एंड हुआ, कौन सी लाइन क्या एक्शन परफॉर्म कर रही है, तो मेरे लिए वो कोड को समझना और रीड करना बहुत ज्यादा मुश्किल होगा। तो इसलिए आपकी प्रैक्टिस होनी चाहिए कि आपने अपने प्रोग्राम में, अपने कोड में कमेंट्स को लाजमी यूज करना है। इसको यूज करने से क्या होता है, आपका जो कोड होगा वो दूसरों के लिए और आपके लिए रीडेबल होगा। आप चाहे चार महीने बाद भी अपना कोड ओपन करके देखते हैं, आपको फौरन से पता चल जाएगा कि इस लाइन में मैंने क्या कोड लिखा था और क्यों लिखा था, इस कोड का मकसद क्या है। तो इसलिए हम कमेंट्स लाजमी राइट करते हैं। आप कोई भी सोर्स देखेंगे आपको वहां पे कमेंट्स मुख्तलिफ जगहों पे लाजमी नजर आएंगे। Python में comments दो तरीकों से राइट किए जाते हैं, सिंगल लाइन comments होते हैं और मल्टी लाइन comments होते हैं। फॉर एग्जांपल, ये मैंने कमेंट राइट किया हैश का साइन, उसके बाद मैंने राइट किया प्रिंटिंग आउटपुट। आप देख सकते हैं कि इसका कलर डिफरेंट है, जबकि जो पहले ये वाला कोड लिखा था इसका कलर आपको यहाँ पे डिफरेंट नजर आ रहा है। मैं यहाँ पे एंटर लाइन करता हूँ। फॉर एग्जाम्पल मैं वेरिएबल लेता हूँ x is equal to ten और यहाँ पे मैं डिक्लेयर कर देता हूँ, फॉर एग्जाम्पल डिक्लेयरिंग वेरिएबल x, मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया। इसी तरीके से मैंने यहाँ पे लिया y is equal to twenty और यहाँ पे दोबारा से मैं यही वाला टेक्स्ट कॉपी करता हूँ और यहाँ पे इसको यहाँ पे पेस्ट करके यहाँ पे मैं राइट कर देता हूँ y, डिक्लेयरिंग वेरिएबल y, यानी कि अब हमें पता चल रहा है कि इस लाइन में क्या हो रहा है, इस लाइन में क्या हो रहा है। हर लाइन में आपके आपने कमेंट नहीं राइट कर रहा, जरूरी भी नहीं है। मैं आपको यहाँ पे जस्ट समझाने के लिए बता रहा हूं कि कमेंट को किस तरीके से राइट किया जाता है। नेक्स्ट फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे राइट करता हूं प्रिंट और यहाँ पे मैं x और y को ऐड कर देता हूं, for example x plus y। अब देखें यहां पे मैं दोबारा से कमेंट राइट करता हूं एडिंग टू नंबर्स, ठीक है, यहां पे मैं दो नंबर्स को ऐड कर रहा हूं। अब देखें चारों लाइंस में मैंने यहां पे कुछ ना कुछ टेक्स्ट राइट किया है जो आपको यहां पे ग्रीन कलर में नजर आ रहा है। जैसे ही मैं प्रोग्राम को रन करूंगा देखते हैं कि ये वाला जितना भी टेक्स्ट है ग्रीन, क्या ये आउटपुट में शो होता है या इंटरप्रेटर इसको इग्नोर कर देता है। इसको आप जैसे ही रन पे क्लिक करते हैं तो आप लोग आउटपुट यहां पे देख सकते हैं, आपके पास आउटपुट आई है welcome to Python programming और 30, ठीक है, 10 प्लस 20 यहाँ पे आंसर आ गया 30। और ये जितना भी टेक्स्ट आपको ग्रीन फॉर्म में नजर आ रहा है ये सारे का सारा टेक्स्ट इग्नोर कर दिया गया। ये कोड में लिखा रहेगा लेकिन आउटपुट में नहीं आएगा, ठीक है, ताकि आपका जो कोड है वो रीडेबल हो सके और आप उस कोड को आसानी से समझ सकें। अच्छा, ये तो कमेंट मैंने राइट किया सिंगल लाइन, यानी कि हर लाइन में मैंने हैश का साइन यूज किया और मैंने कमेंट राइट कर दिया। अब क्वेश्चन ये है कि फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कमेंट राइट करता हूं, अगर मैं इनको रिमूव कर देता हूं, यहां पे मैं राइट करता हूं फॉर एग्जांपल हैश का साइन मैंने लिखा, मैंने लिखा declaring two variables x y, adding variables, for example इस तरीके से मैं कमेंट राइट कर रहा हूं कुछ भी, adding variables and storing values, ठीक है, इस तरीके से मैंने राइट किया। जैसे ही मैं एंटर कर रहा हूं तो फौरन से जो नंबर साइन है वो ऑटोमेटिकली यहां पे प्लेस होता जा रहा है। अगर तो फॉर एग्जांपल मैं नंबर साइन यहां से रिमूव कर देता हूं, ये वाला नंबर साइन, तो आप लोग यहां पे देख सकते हैं इसका फौरन से कलर चेंज हो गया। मैंने यहां पे राइट किया and storing values for later use, for example कुछ भी राइट कर लें। अब देखें फर्स्ट लाइन जिसके साथ नंबर साइन लगा था वो तो ग्रीन कलर में है, बाकी दोनों लाइंस में जितना भी टेक्स्ट है उसका कलर डिफरेंट है, यानी कि वो आपको व्हाइट या डिफरेंट कलर में नजर आ रहा है। इसका मतलब ये है कि लाइन नंबर 6 और 7 में जितना भी टेक्स्ट लिखा है उसको कमेंट कंसीडर नहीं किया जा रहा। इसको चेक करते हैं, जैसे ही मैं प्रोग्राम को रन करूंगा तो हमारे पास यहाँ पे एरर आएगा। ये देखें जी, आपके पास एरर आया लाइन नंबर 6 पे, उसने कहा एंड स्टोरिंग वैल्यूज, ये क्या चीज है?
नीचे उसने कहा सिंटेक्स एरर, इनवैलिड सिंटेक्स, मतलब ये कि ये आपने क्या लिखा है, आपने तो कमेंट ही लिखा है। अब देखें, या तो एक तरीका ये है कि आप हर लाइन में क्या करें, हैश का साइन ऐड करते जाएं, ठीक है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने हैश का साइन ऐड कर दिया, नीचे लाइन में यहाँ पे हैश का साइन ऐड कर दिया। फॉर एग्जांपल आपका कमेंट फोर फाइव लाइंस में चला गया, ठीक है, जिसको मल्टी लाइन कमेंट बोला जाता है। क्या हर लाइन में हैश का साइन ऐड करेंगे? नहीं। इसका एक और मेथड ये है कि आप एक काम करें, जहां से आपका कमेंट स्टार्ट हो रहा है वहां पे आप थ्री टाइम सिंगल कोट या डबल कोट, पहले मैं सिंगल कोट यूज करता हूं। ये देखें, जैसे ही मैंने three time single quote use किया तो नीचे वाली दोनों लाइंस का कलर चेंज हो चुका है। जहां पे कमेंट आपका एंड हो रहा है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे, यहाँ पे भी आपने क्या करना है, थ्री टाइम सिंगल कोट को यूज कर लेना है। ये कर लिया। अब हम क्या करते हैं, अब हम अपने प्रोग्राम को रन करते हैं और चेक करते हैं कि हमारे पास यहाँ पे एरर आता है या नहीं आता। देखिए जी, हमारे पास यहाँ पे नॉर्मल आउटपुट आ, आ चुकी है, वेलकम टू Python प्रोग्रामिंग और टेन प्लस ट्वेंटी थर्टी, ठीक है। यानी कि ये जो थ्री लाइंस में आपने जितना भी टेक्स्ट राइट किया है इसको Python के इंटरप्रेटर ने इंटरप्रेट नहीं किया, बल्कि इसको कमेंट कंसिडर किया है। अब आपके माइंड में एक और क्वेश्चन आ सकता है कि ये क्या बात हुई, यहाँ पे भी कलर आपको सेम नजर आ रहा है, यहाँ पे भी कलर सेम नजर आ रहा है। चलें, मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सिंगल कोट की बजाय मैं डबल कोट थ्री टाइम यूज करता हूँ, ठीक है। यहाँ पे भी मैं क्या करता हूँ, डबल कोट थ्री टाइम यूज करता हूँ। अब अगर प्रोग्राम को रन करें तो फिर भी हमारे पास यहाँ पे कोई एरर नहीं आएगा। देखिए जी, हमारे पास यहाँ पे अगेन नॉर्मल आउटपुट आ चुकी है। लेकिन अब क्वेश्चन आपके माइंड में आ सकता है, किसी भी स्टूडेंट के माइंड में क्वेश्चन आ सकता है कि यहाँ पे welcome to Python programming double quote में लिखा है, आपने थ्री लाइंस में कमेंट राइट किया, आपका कमेंट थ्री लाइंस में चला गया, आपने उसको भी डबल कोट में राइट कर दिया या सिंगल कोट में राइट कर दिया। डबल कोट में या सिंगल कोट में तो आप स्ट्रिंग को राइट करते हैं, तो ये जो आपने टेक्स्ट राइट किया है ये स्ट्रिंग के तौर पे आउटपुट, आउटपुट में क्यों नहीं आया? क्वेश्चन आपके माइंड में आना चाहिए। तो देखें, मैं यहाँ पे आपको इसका पॉइंट मैं आपको बता दूं, हमने यहाँ पे डबल कोट को थ्री टाइम यूज किया या सिंगल कोट को थ्री टाइम यूज किया, जो कि नॉर्मली डबल कोट या सिंगल कोट को आप स्ट्रिंग के लिए यूज करते हैं। ये भी यहाँ पे स्ट्रिंग ही है। अगर तो आपने यहाँ पे इसको कोई ना कोई वेरिएबल असाइन किया होता, ठीक है, अगर तो आप यहाँ पे कोई वेरिएबल यूज करते या कोई फंक्शन यूज करते जैसे प्रिंट का, या इसको किसी वेरिएबल में प्लेस करते, देन इसको स्ट्रिंग कंसीडर किया जाएगा और फिर जो इंटरप्रेटर है वो इसको भी इंटरप्रेट करेगा, इसको भी एग्जीक्यूट करेगा और आउटपुट आपके सामने आएगी। तो माइंड में रखना है कि यहाँ पे आप सिंगल कोट में या डबल कोट में जो मल्टी लाइन कमेंट यूज करते हैं, इंटरप्रेटर उसको कमेंट ही कंसीडर करता है, क्योंकि आपने इस टेक्स्ट को ना तो किसी वेरिएबल के साथ कनेक्ट किया है ना किसी फंक्शन के साथ किया है। सिंपल आपने टेक्स्ट राइट किया और उसको सिंगल कोट या डबल कोट में प्लेस कर दिया है। इस वजह से ये वाला टेक्स्ट जस्ट कमेंट ही कंसीडर किया जाएगा।
अगर आप यहाँ पे इस प्रोग्राम को रन करते हैं तो आपके पास नॉर्मल आउटपुट आएगी। ठीक है जी, ये आपके पास welcome to Python programming और थर्टी इस तरीके से नॉर्मल आउटपुट आ रही है। उम्मीद करता हूं कि आपको इस कॉन्सेप्ट की समझ आ गई होगी। सिंगल लाइन कमेंट Python में किस तरीके से राइट करते हैं और मल्टी लाइन कमेंट Python में किस तरीके से राइट करते हैं। दुआ में याद रखा करें और चैनल जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़ नासिर।